हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका krishi kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। ICAR की तरफ से आपके लिए एक नया अपडेट आ चुका है ICAR UG, PG और पीएचडी एग्जाम्स के लिए। तो ICAR UG के बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स जो CUET में रजिस्ट्रेशन करने के लिए वेट कर रहे थे, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ में सब सेलेक्ट आप करने जा रहे थे तो आपका ICAR का नाम वहां पे नहीं आ रहा था, तो उनके लिए भी अपडेट है। और ICAR PG और पीएचडी के स्टूडेंट्स के लिए भी यहाँ पे एग्जामिनेशन डेट्स डिक्लेयर कर दी गई है। ICAR PG और पीएचडी के स्टूडेंट्स के लिए भी एग्जामिनेशन डेट जारी कर दी गई है। तो ICAR ने पब्लिक नोटिस तेरह तीन दो हज़ार चौबीस को रिलीज किया है। यहाँ पे सबसे पहले ICAR PG और पीएचडी के स्टूडेंट्स के लिए अपडेट है। एनटीए को आपकी तरफ से कन्वे कर दिया गया है कि आपका जो एग्जामिनेशन है पीजी और पीएचडी का वो पंद्रह जून दो हज़ार चौबीस को कंडक्ट किया जाए। ये आपकी एक एक्सपेक्टेड डेट बता दी गई है एनटीए को। एनटीए को ये डेट बताने के बाद आपका अप्रैल में हो सकता है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाए पीजी और पीएचडी के लिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं ऐसे स्टूडेंट्स जो CUET में ICAR सेलेक्ट करना चाह रहे थे और उन्हें दिक्कत आ रही थी, तो अभी यहाँ पे आपका जो ये प्रॉब्लम है ये सॉल्व कर दिया गया है। तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें आप अभी ICAR as a university select कर सकते हैं। ICAR UG के लिए अगर आपको एडमिशन चाहिए तो CUET UG का एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करना पड़ेगा। इसी के स्कोर के बेसिस पे आपकी ICAR UG की काउंसलिंग और इसका सीट अलॉटमेंट होता है। ठीक है, तो यहाँ पे बता दिया गया है कि आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं और अभी आप फाइनली निश्चिंत होकर एप्लीकेशन फॉर्म फिल करें CUET UG का, और ICAR as a university उसमें सेलेक्ट करने के बाद ही आपको बाद में रजिस्ट्रेशन के टाइम पे जब काउंसलिंग का होगा तब आपको मौका मिलता है। अभी CUET UG की एप्लीकेशन फॉर्म की डेट है छब्बीस मार्च, जो कि हर साल ही एक महीने एक्सटेंड होती है, बीस दिन एक्सटेंड होती है। लेकिन आप इस एक्सटेंड का वेट ना करें, उसके पहले ही आप एप्लीकेशन फॉर्म CUET UG का फिल कर दें। अब ICAR ने हर यूनिवर्सिटी के लिए कौन से सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है, काउंसलिंग में कौन सी यूनिवर्सिटी आप कब डाल पाएंगे, जब आपके पास कौन सा सब्जेक्ट हो, इससे रिलेटेड भी एक इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी किया है। तो अभी आपको क्या करना है, अभी तो सिंपली आपको CUET UG का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देना है। ठीक है, आपको अच्छे से एग्जामिनेशन देना है। ठीक है, आपको एग्जामिनेशन कितने सब्जेक्ट में देना है, जो आपकी ट्वेल्थ में सब्जेक्ट है उसी सब्जेक्ट में आपको यहाँ पे CUET UG examination attempt करना है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो इंग्लिश अटेम्प्ट कर सकते हैं अगर किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी के लिए आप देख रहे हैं। अगर आप चाहें तो जनरल का टेस्ट, जो जनरल टेस्ट होता है अगर किसी यूनिवर्सिटी में लग रहा है किसी प्राइवेट में, तो आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। अदरवाइज ICAR में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो आपकी जो ट्वेल्थ की तीन सब्जेक्ट हैं उन तीन सब्जेक्ट में आपको यहाँ पे अटेम्प्ट करना पड़ेगा अपनी CUET UG की एग्जामिनेशन। मान लीजिए अगर आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, बायोलॉजी ये चारों ही सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन आपने ट्वेल्थ में एडिशनल ले रखा है, तो आप CUET भी इन चारों सब्जेक्ट में अटेम्प्ट कर सकते हैं और जिसमें आपका स्कोर अच्छा आए तो बाद में आप वो स्कोर से काउंसलिंग भी करवा सकते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट्स जिनके पास ज़्यादा सब्जेक्ट है अपने ट्वेल्थ में, तो वो चार सब्जेक्ट से भी अपना एग्जामिनेशन दे सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। CUET में ट्राई करें आप कि अगर आपके पास ट्वेल्थ में एडिशनल सब्जेक्ट हैं या फिर चार सब्जेक्ट हैं या फिर पांच सब्जेक्ट आपने ले रखे हैं ट्वेल्थ में, तो आप उन सभी के एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करने का ट्राई करें, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी नुकसान नहीं है। कम से कम कितना चाहिए? कम से कम आपको तीन सब्जेक्ट अटेम्प्ट करना पड़ेगा जो कि आपके ट्वेल्थ में होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा ICAR से रिलेटेड आपको सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में कोई भी दिक्कत नहीं होगी एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। बाकी फिर जब काउंसलिंग में है, कौन सी यूनिवर्सिटी आपको एलिजिबल कर रही है कौन से सब्जेक्ट के लिए, वो आपको बाद में चॉइस फिलिंग के टाइम और काउंसलिंग के टाइम देखनी है। बाकी अभी एग्जामिनेशन के लिए आपको मिनिमम तीन सब्जेक्ट देना है, दैट्स इट. इसके अलावा आपको कुछ और देखने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी CUET के लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो चिंता मुक्त होकर CUET का आप यूजी का रजिस्ट्रेशन कर दें और उसमें ICAR सेलेक्ट कर लें, ठीक है। पीजी के स्टूडेंट्स के लिए पंद्रह जून इनका एग्जामिनेशन डेट है, तो आप इस एग्जामिनेशन डेट को रख के अपने दिमाग में तैयारी शुरू कर दें। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। अगर कोई भी डाउट आपके मन में रह जाता है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेके और कौन सी यूनिवर्सिटी में कौन सा सब्जेक्ट एलिजिबल है इसको लेके, तो इसके लिए भी हम आगे वीडियो आपके लिए ज़रूर अपलोड करेंगे। अभी के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। कोई भी क्वेश्चन, क्वेरी या समस्या है तो कमेंट बॉक्स में उसको पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप पे भी आप अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं। शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो Subscribe जरूर कर लें, क्योंकि बहुत सारी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जो आगे मैं आपको वीडियोस के माध्यम से बताने वाला हूँ। मिलता हूँ मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें कृषि क्रांति यूट्यूब चैनल। सचित आनंद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।